Hello friends, welcome to this video class. Friends, इस वीडियो क्लास के थ्रू मैं एक सीरीज स्टार्ट कर रहा हूँ word power made easy के वर्ड्स की। एक्चुअली कल मैं इस बुक को पढ़ रहा था और काफ़ी अच्छा इसमें एक्सप्लेनेशन दिया है इस, इस बुक में। बेहतरीन ये बुक है vocabulary को इम्प्रूव करने के लिए, word power made easy। और यदि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपके पास ये बुक होनी चाहिए। यदि है तो वेल एंड गुड, यदि नहीं है तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। और इसके सारे वर्ड्स मैं कोशिश करूंगा कि मैं कवर करूं यूट्यूब पर। तो ये इस सीरीज़ का पार्ट 1 है और इसके, इसके आगे के जो पार्ट्स हैं वो पार्ट बाई पार्ट, अ, मैं अपलोड करूंगा इस चैनल पर, जिसका नाम है इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल। और बहुत ही बेहतरीन तरीके से इसमें vocabulary के सारे डायमेंशंस को कवर किया गया है और हाईली यूजफुल ये बुक है। तो यहाँ से कवर करते हैं इन वर्ड्स को। ये पार्ट 1 है, इसके आगे के पार्ट्स, अ, मैं अगले वीडियो क्लास में करूँगा ताकि ये वीडियो, अ, काफ़ी लंबा ना हो जाए। देखिए यहाँ से इसमें क्या दिया है, इसमें देखिए, अ, यहाँ पर एक वर्ब दी, यहाँ पर एक वर्ड दिया है और उस वर्ड के साथ एक रिलेटेड वर्ड भी दिया है। इससे क्या होगा, इससे आपको इन वर्ड्स को रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में, क्लोज टेस्ट में और कहीं पर भी ऐसे सेंटेंस अगर दिया है तो उसको आपको अच्छे तरीके से समझना आएगा, कॉन्टेक्स्ट को समझना आपको इससे आएगा। जैसे यहां पर आप देख सकते हैं डिस, डिसेबल्ड अपीयरेंस। तो अपीयरेंस क्या है, इसमें नाउन है, डिसेबल्ड इसमें एडजेक्टिव है। डिसेबल्ड क्या मतलब है इसका, तो यहां पर केवल वर्ड नहीं दिया है, इस एडजेक्टिव के साथ यहां पर नाउन भी दी है, ठीक है। तो इस तरीके से ये बुक में बहुत बेहतरीन तरीके से इसको एक्सप्लेन किया गया है। डिसेबल्ड का मतलब है अनटाइडी, जैसे, जैसे कोई व्यक्ति है तो उसके बाल बिखरे हुए हैं, वो गंदा है और साफ सुथरा नहीं है, तो उसको हम बोलते हैं अनटाइडी। टाइडी का मतलब होता है क्लीन, ऑर्डर में, और अनटाइडी मतलब जो साफ सुथरा नहीं है। तो डिसेबल्ड अपीयरेंस, उसका अपीयरेंस जैसे दाढ़ी उसकी बड़ी हुई है, बाल उसके इधर उधर हो रहे हैं, कपड़े गंदे संदे हैं उसके, या उस पर प्रेस नहीं है, तो उसको हम बोलते हैं डिसेबल्ड। तो यहां पर इसका आंसर जो होगा वो होगा अनटाइडी। तो बहुत ही अच्छे तरीके से इसमें दिया, दिया गया है। पिक्यूलियर, पिक्यूलियर का मतलब होता है स्ट्रेंज, ठीक है। तो इस वर्ड को भी आप, अ, याद रखिए, ये काफी, अ, इंपॉर्टेंट वर्ड है। अब देखिए, अब बैफलिंग प्रॉब्लम, तो यहां पर प्रॉब्लम क्या है, नाउन है, और बैफलिंग उसको मॉडिफाई कर रहा है नाउन को, ये एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है बैफलिंग। बैफलिंग का मतलब होता है जो आपको बैफल कर दे, जो आपको कंफ्यूज या परप्लेक्स कर दे, जो आपको पजल कर दे।
तो यहाँ पर इसका आंसर होगा पजलिंग, ठीक है। A baffling problem means a puzzling problem, a confusing problem, a complicated problem. तो इस तरीके से देने का एक्चुअली इसमें, इसमें मतलब क्या है, इस तरीके से ये, ये वर्ड्स को समझाने का पर्पस ये है कि ये वर्ड जब कभी भी पूछे जाएं आपसे आरसी में या क्लोज टेस्ट में या कहीं पर भी इस तरह का सेंटेंस लिखा हो तो अच्छे तरीके से आपको उसका कॉन्टेक्स्ट समझ में आए, ठीक है, जो कि बहुत ही जरूरी है। अब यहां पर देखिए लिनियंट पेरेंट, ठीक है, पेरेंट मतलब माता पिता, तो पेरेंट्स हम दोनों माता पिता को बोलते हैं, इसमें पेरेंट लिखा हुआ है यानी किसी भी एक की हम बात कर रहे हैं। लिनियंट, लिनियंट क्या है, एडजेक्टिव है, पेरेंट क्या है, नाउन है। लिनियंट का मतलब है जो स्ट्रिक्ट नहीं है, तो यहां पर देखिए स्ट्रिक्ट नहीं दिया गया है, यहां पर नॉट स्ट्रिक्ट दिया गया है, ठीक है, तो इसका आंसर होगा आपका नॉट स्ट्रिक्ट। सीवियर का मतलब होता है कड़ा, बहुत ज्यादा कठोर उसको बोलते हैं, जैसे, जैसे आज, जैसे आजकल सर्दी पड़ रही है तो उसको हम बोलते हैं सीवियर कोल्ड, काफी तीखा, काफी कड़ा, काफी इंटेंस, उसको उस सेंस में हम सीवियर को यूज करते हैं। सीवियर, सीवियर, सीवियरिटी इसका नाउन फॉर्म हो जाएगा, सीवियरिटी, ठीक है। और लिनियंट यदि एडजेक्टिव है तो इसका नाउन फॉर्म क्या होगा, इसका नाउन फॉर्म होगा लिनियंस, ठीक है, या लिनियंसी, ये इसका नाउन फॉर्म होगा। तो इस तरीके से वर्ड्स को पढ़ना काफी यूजफुल ये रहता है। अब यहां पर देखिए रिपल्सिव पर्सनैलिटी, पर्सनैलिटी यहां पर नाउन है, रिपल्सिव एडजेक्टिव है। रिपल्सिव का मतलब जिससे लोग दूर भागे, जिसको लोग पसंद नहीं करते, उसको हम बोलते हैं रिपल्सिव, यानी अट्रैक्टिव का उल्टा। तो यहां पर इसका आंसर क्या होगा, डिसगस्टिंग। रिपल्सिव मतलब डिसगस्टिंग, अट्रैक्टिव तो इसका एंटोनिम हो जाएगा। और कंफ्यूज्ड, कंसीटेड एक वर्ड दिया है, कंसीटेड का मतलब होता है घमंडी, इसके लिए एक वर्ड और है एरोगेंट, ठीक है। तो रिपल्सिव पर्सनैलिटी, तो ये पूरी सीरीज मैं कंप्लीट करूंगा यूट्यूब चैनल पर, इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल पर मैं अपलोड करूंगा। ये सीरीज का पार्ट वन है, बाकी के पार्ट्स भी मैं कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा part, uh, word power made easy का मैं अपलोड करूं और अवेलेबल करूं अपने सब्सक्राइबर्स के लिए, ठीक है। अब यहां पर देखिए audacious attempt, audacious attempt, attempt तो किया लेकिन ऑडेसियस था वो, ऑडेसियस था मतलब बोल्ड था, उसमें बहादुरी झलक रही थी। इसको हम कभी-कभी यदि नेगेटिव सेंस में यूज करें तो इसको हम चीकी भी बोलते हैं। चीकी, चीकी जो वर्ड है इसको आपने जैसे क्रिकेट यदि आप देखते हैं तो क्रिकेट कमेंट्रीज में इसको सुना होगा, चीकी शॉट, चीकी अटेम्प्ट, ठीक है। ऑडेसियस, तो ऑडेसियस यहाँ पर एडजेक्टिव है और इसका नाउन फॉर्म क्या होगा, ऑडेसिटी इसका नाउन फॉर्म होगा, ऑडेसिटी। तो बोल्ड यहाँ पर इसका सही आंसर होगा, किसका, ऑडेसियस का।
बाकी सारे सिंपल वर्ड्स हैं, तो ये एक अच्छा तरीका है। पेरी अ ब्लो, ब्लो का मतलब क्या होता है? झटका देना, किसी को, किसी पर आक्रमण करना, अटैक करना। तो उस आक्रमण या अटैक को काउंटर अटैक करके या काउंटर मूव करके बचा लेना, उससे बच जाना, ठीक है। तो इसको हम वार्ड ऑफ भी बोलते हैं, इसको हम, इसको हम स्टेप ऑफ भी बोलते हैं, स्टेप ऑफ, और इसको हम फेंड ऑफ भी बोलते हैं, फेंड ऑफ, ठीक है। तो वार्ड ऑफ इसका आंसर होगा। स्केप भी हो सकता है इसका, अगर स्केप यहाँ पर दिया है तो स्केप नहीं दिया इसमें। इग्नोर अलग चीज होती है, इग्नोर में हम किसी चीज को इग्नोर करते हैं, ठीक है। स्केप में हम फिजिकली उससे बचने की कोशिश करते हैं, वो होता है स्केप। तो वार्ड ऑफ इसका सही आंसर यहाँ पर होगा। अब देखिए प्रीवेलेंट डिजीज, ऐसी डिजीज जो प्रीवेलेंट है, तो डिजीज हुआ यहाँ पर नाउन, डिजीज यहाँ पर ये नाउन है, प्रीवेलेंट क्या है? एडजेक्टिव है। प्रीवेलेंस इसका नाउन फॉर्म होगा, प्रीवेलेंस। प्रीवेलेंट डिजीज मतलब ऐसी डिजीज जो सब जगह फैली हुई है, ठीक है, जो ओमनी प्रेजेंट है, जो रैम्पेंट है। तो इसका सही आंसर क्या होगा? इसका सही आंसर होगा वाइड स्प्रेड। वाइड स्प्रेड इसका सही आंसर होगा। फैटल, फैटल को हम लीथल भी बोलते हैं। लीथल इसका मतलब होता है जानलेवा। जैसे कैंसर जो है वो एक फैटल डिजीज है, एक जानलेवा बीमारी है। चलिए आगे देखते हैं ओमिनस रिपोर्ट। ओमिनस मतलब जिससे जो शुभ नहीं है, जो अच्छा नहीं है, जो अशुभ है, जिससे जिससे किसी हानि या किसी हार्म की संभावना व्यक्त होती है। जैसे जैसे रिपोर्ट है उसमें उसमें सारी चीज़ें निगेटिव में लिखी हुई हैं और उसमें कोई बड़ी बीमारी के बारे में लिखा हुआ है कि इसको अगर कंट्रोल नहीं किया तो आगे कैंसर बन जाएगा, ऐसे कुछ लिखा हुआ है, तो उसको हम बोलेंगे ओमिनस, जो अपशकुन को दर्शा रही है, जो अशुभ चीज को दर्शा रही है, उसको हम बोलते हैं ओमिनस, यानी थ्रेटनिंग इसको हम बोल सकते हैं, थ्रेटनिंग ओमिनस को, ठीक है। काफी अच्छे तरीके से इस बुक में ये दिया है। डेफिनेटली ये बुक यदि आपके पास नहीं है word power made easy, तो उसको आप लें और इसके थ्रू स्टडी करें। डेफिनेटली vocabulary इंप्रूवमेंट के लिए बहुत ही अच्छी ये बुक है। स्टोरी, स्टोरी कैसी है? स्टोरी हो गया नाउन। स्टोरी कैसी है? स्टोरी है इनक्रेडिबल। देखिए इनक्रेडिबल का क्या मतलब है? क्रेडिबल का मतलब होता है जिस पर विश्वास किया जा सकता है। क्रेडिबिलिटी जो वर्ड है वो इसी से मिलके बना है। इनक्रेडिबल का मतलब जिस पर विश्वास नहीं किया जा सकता। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब कि कोई चीज इतनी अच्छी है कि उस पर विश्वास करना मुश्किल है। Too good to to believe, जिसको हम बोलते हैं अनबिलीवेबल। तो अनबिलीवेबल यहां पर इसका इक्विवेलेंट होगा इनक्रेडिबल का, इनक्रेडिबल स्टोरी। नेक्स्ट हम देखते हैं एन ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट। ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट होता है आंखों का डॉक्टर, ठीक है, eye doctor. Skin doctor dermatologist होता है, हार्ट का डॉक्टर जो होता है वो कार्डियोलॉजिस्ट होता है, ठीक है। और एक उसका और होता है आ, क्या बोलते हैं, तो इस तरह, इस तरीके से ये डॉक्टर्स की नेम है और पूरा एक सेक्शन दिया है इस बुक में, काफ़ी डिटेल में ये दिया है, ठीक है। आगे हम देखते हैं will supersede the old law. किसी चीज के बारे में बात हो रही है, कोई, कोई चीज है, कोई ऑब्जेक्ट है, वो क्या करेगा, वो सुपरसीड कर देगा किसको, पुराने नियमों को। सुपरसीड करेगा किसको, पुराने नियमों को, मतलब उसका स्थान ले लेगा या उसको रिप्लेस कर देगा। The new law will supersede the old ones, मतलब उसको वो रिप्लेस कर देगा। तो इसमें आपका सही आंसर क्या होगा, टेक द प्लेस ऑफ। देखिए यहाँ पर किस तरीके से ये वर्ड दिया गया है, take the place of, supersede. इसमें एक स्पेलिंग और होती है C E D E, S E D E भी है और सी ई डी भी है, तो दोनों ही ये सही है, ये वेरिएंट होते हैं अलग-अलग स्पेलिंग्स के। तो C E D B, C E D B का भी सेम ही मतलब है, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं एन एनोनिमस डोनर। डोनर मतलब दान देने वाला, वो डोनर तो है लेकिन कैसा है, एनोनिमस। एनोनिमस, एनोनिमस मतलब उसके बारे में किसी को कुछ नहीं पता, उसका नाम नहीं पता किसी को। तो one whose name is not known, one whose name is not known, ये होगा इसका सही आंसर। और रिलक्टेंट का मतलब होता है अनविलिंग, किसी काम को करने का अनिच्छुक, उसको हम बोलते हैं रिलक्टेंट। रिलक्टेंट एडजेक्टिव है, रिलक्टेंस इसका नाउन फॉर्म होगा। स्टिंजी या माइजर होता है कंजूस, ठीक है। आगे हम देखते हैं performed an autopsy. Autopsy actually जब कोई व्यक्ति मर जाता है, उसकी डेथ हो जाती है, उसका पोस्टमार्टम किया जाता है, तो उसमें से एक टिश्यू निकाला जाता है और ये एग्जामिन किया जाता है कि इसकी डेथ का रीजन क्या था। Examination of a corpse, corpse हम बोलते हैं डेड बॉडी को, ठीक है। तो इसमें आपका जो आंसर होगा ये होगा बी, ऑटोप्सी हम उसी को ही बोलते हैं, परफॉर्म्ड एन ऑटोप्सी। तो परफॉर्म्ड यहाँ पर वर्ब है और ऑटोप्सी यहाँ पर नाउन है। अब देखिए ये भी एक काफी अच्छा वर्ड है, इनडिफेटिगेबल वर्कर। देखिए ये वर्ड कैसे बना है, फैटीग होता है थकान, थकान को हम बोलते हैं फैटीग। फैटिगेबल मतलब जो थक जाता है, इन इन इनडेफेटिगेबल, ठीक है, काफी अच्छा वर्ड है। तो इसका मतलब होगा जो थकता नहीं है, जो टायरलेस है, इनडिफेटिगेबल होगा इसका एक्चुअली, इनडिफेटिगेबल पढ़ेंगे इसको। तो यहां पर इसका आंसर होगा टायरलेस। ये काफी अच्छा वर्ड है, पर्टिकुलरली ssc एग्जाम्स में इस तरह के वर्ड्स काफी आते हैं।
अब देखिए a confirmed atheist, a confirmed atheist, a लगा है तो इसका मतलब ये नेगेटिव वर्ड ही होगा, एथीस्ट। थीस्ट हम बोलते हैं आस्तिक व्यक्ति को जो भगवान में विश्वास करता है, एथीस्ट जो भगवान में विश्वास नहीं करता, यानी disbeliever in God, disbeliever in God, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने ये वर्ड्स लिए हैं, ये पार्ट वन है, तो इसके आगे के पार्ट्स मैं जल्दी ही अपलोड करूंगा इस चैनल पर जिसका नाम है इंग्लिश एडवांटेज यूट्यूब चैनल। यदि आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, बैंकिंग की या ssc की, तो मेरी बेस्ट पेड क्लासेस आप ज्वाइन कर सकते हैं। ये बैचेज चल रहे हैं एग्जामिनी डॉट इन पर। और यदि ये क्लासेस आपको अच्छी लगी हो तो इसको आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें यदि आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो इस वीडियो सेशन में इतना ही, अब मैं आपसे मिलूंगा नेक्स्ट सेशन में। Thank you.